आज हम जानेंगे किडनी मरीजों के लिए लौंग के सेवन के बारे में कि क्या एक किडनी के मरीज लौंग का सेवन कर सकते हैं या नहीं। वैसे तो लौंग लगभग हर किसी के लिए फायदेमंद हो सकती है और इसके सेवन से बहुत सारी शारीरिक समस्याओं को भी दूर किया जा सकता है। अब ऐसे में आज हम इस बात को जानने वाले हैं कि लौंग किडनी के मरीजों के लिए कैसा रहने वाला है। अगर आप भी किडनी से जुड़ी किसी समस्या से परेशान हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल stop kidney dialysis को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हेल्थ से जुड़े इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए अब बिना समय गंवाए हुए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर बात की जाए किडनी मरीजों के लिए लौंग के सेवन के बारे में तो किडनी पेशेंट्स लौंग का सेवन नहीं कर सकते क्योंकि लौंग कई ऐसे पोषक तत्वों से भरपूर होता है जो किडनी के मरीजों के लिए खराब माना जाता है। साथ ही लौंग की तासीर भी थोड़ी गर्म बताई गई है जो किडनी की समस्या को और भी ज़्यादा बढ़ाने का काम करती है। तो अगर आप किडनी की समस्या से पीड़ित हैं तो लौंग का सेवन आपको नुकसान पहुंचा सकता है, लेकिन वहीं अगर आप एक हेल्दी इंसान हैं तो लौंग का सेवन आपको कई सारे फायदे दे सकता है क्योंकि लौंग एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन सी से भरपूर होता है जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करके आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने में मदद करता है। अगर हम इससे होने वाले फायदों की बात करें तो इसके सेवन से आप अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग रख सकते हैं, साथ ही खुद को सर्दी जुकाम और दांतों की समस्या से भी निजात दिला सकते हैं। इसके अलावा लौंग आपको शारीरिक कमजोरी और संक्रमण से होने वाले खतरे को भी कम करता है। साथ ही इसका सेवन आपको यौन संबंधित समस्याओं में भी राहत दिला सकता है। कई लोग लौंग को एक माउथ फ्रेशनर के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इसमें कई ऐसे गुण मौजूद हैं जो आपके मुंह की दुर्गंध को दूर भगाते हैं, जिससे कि आप खुद को काफ़ी ज़्यादा तरोताज़ा महसूस करते हैं। तो अगर आप किडनी के मरीज नहीं हैं तो लौंग का सेवन ज़रूर कर सकते हैं। साथ ही लौंग के सेवन और किडनी के सही ट्रीटमेंट के लिए डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें। नमस्कार।